हेलो गाइस, तो मैं हूं श्याम और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel cook with chef Shyam. तो चलिए आज हम बनाते हैं एकदम देसी तरीके से बिहार में कैसे बनता है chicken curry. तो चलिए हम उसको बनाना शुरू करते हैं। तो देख लीजिए आप किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी हमें। तो उसके बाद से देखिए मैंने यहाँ पे ले लिया है चिकन, एक किलो मैंने चिकन ले लिया था और उसको अच्छे से मैं धो करके और रख लिया था। उसके बाद से चलिए हम करते हैं इसका मैरिनेशन। तो उसके लिए मैंने देखिए मैंने यहाँ पे डाला है थोड़ा सा Salt टेस्ट के अनुसार, बाद में हम इसको एडजस्ट करेंगे। और उसके बाद से मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट यहाँ पे डाला हूँ मैं, और थोड़ा सा आधा चम्मच सरसों का तेल और छोटी वाली जो चम्मच होती है उससे आधा मैं यहाँ पे हल्दी डाला हूँ और उतना ही यहाँ पे देगी मिर्च। और उसको हम इसको अच्छे से एकदम मिक्स कर लेंगे, एकदम अच्छे से आप इसको मिक्स कर लीजिए। और लास्ट में यहाँ पे डालिए आप एक लेमन का जूस, ये एक वेजेस का मैं डाला हूँ, आधा भी नहीं है, आधा का ये आधा है, तो उतना हमें लेमन जूस डालना है और इसको रख देना है साइड में अच्छे से मिक्स करके। और मैं आप लोगों को बता दूं कि बहुत जगह पे बिहार में या फिर यूपी में ये जो चिकन है मैरिनेट नहीं किया जाता है, उसको डायरेक्ट उसको धो करके डाल दिया जाता है। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो उसके बाद से देखिए मैंने ले लिया है एक प्रेशर कुकर मैंने लिया है और मैं उसमें डाल दिया हूँ सरसों का तेल चार से पाँच टेबल स्पून। और उसके बाद से मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ दो होल रेड चिली, दो साबुत चिली डालना है। और उसके बाद से मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ कुछ जो खड़े मसाले हैं मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ। मसालों की क्वांटिटी आप नीचे चेक कर सकते हैं। और उसके बाद से हम थोड़ा सा इसे पचास सेकंड के लिए इसको हम थोड़ा सा रहने देंगे। इसमें थोड़ा सा जो मसालों की जो खुशबू है वो बाहर निकलनी चाहिए। और उसके बाद से मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ अदरक और लहसुन और चिली, यहाँ पे कूट के हमें डालना है, ना कि इसको पेस्ट बना के डालना है। और उसको भी अच्छे से हमें भून लेना है। इसे हमें हल्का ब्राउन होने तक इसको भूनना है। तो आप इसको चलाते रहिए तब तक कि जब तक ये हल्का सा ब्राउन कलर का ना हो जाए। और जैसे ही हल्का से ब्राउन कलर का हो जाएगा फिर हम इसमें डालेंगे प्याज को। तो अभी जो हमारा जो ये जिंजर और गार्लिक है ये हल्का ब्राउन हो गया है। तो चलिए अब डाल लेते हैं इसमें प्याज को। तो प्याज देखिए मैं यहाँ पे छः से सात में मीडियम साइज़ के प्याज मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ और उसको भी अच्छे से हमें इसको मिक्स कर लेना है और इसको भी हमें पकाना है लाइट ब्राउन होने तक।
हल्का ब्राउन होने तक इसको हमें पकाना है और इसको हमें चलाते रहना है। तो एक चीज़ और है कि बिहार का जो खाना है उसमें गार्लिक, ये जो नॉनवेज है इसमें गार्लिक डालते हैं। तो मैं भी यहाँ पे पाँच से छः मैं यहाँ पे होल गार्लिक, उसका जो ऊपर का जो परत वाली जो छिलका होता है, उसका ऊपर का जो कवर होता है, उसको आपको निकाल लेना है। उसको निकालने के बाद से अच्छे से उसको साफ करके और फिर इसमें डालना है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए और उसको भी आप करके रख लीजिए। जब भी आप इस तरीके के या फिर बिहारी स्टाइल में आप मटन या चिकन बना रहे हैं तो देखिए थोड़ा सा जब ये प्याज हमारा भुन जाएगा फिर हम डाल देंगे उस गार्लिक को। देखिए मैं अच्छे से इसको साफ करके मैं रख लिया था, उसका जो ऊपर का स्किन है उसको मैं निकाल के रख लिया था और यहाँ पे मैं डाल दिया हूँ उसको। जो गार्लिक हम जो डालते हैं बीच में, ये जो चिकन या फिर मटन में, तो इसका जो फ्लेवर है ना वो एकदम इतना बढ़िया होता है कि आप, मैं उसको बता नहीं सकता कि मतलब कितना टेस्टी होता है वो। तो आप एक बार बना करके खा करके देखिए कि उसका टेस्ट जो है ना वो मटन और चिकन जैसा हो जाता है और बहुत ही बढ़िया। तो उसको हम ऐसे बता नहीं सकते, आप उसको बना करके खाइए फिर आपको पता लगेगा कि हाँ, जो बिहार और यूपी के हैं उनको तो पता है उसका टेस्ट। अगर आप किसी और स्टेट से हैं तो आप इसको, इस रेसिपी को आप ट्राई कीजिए और इन्जॉय कीजिए इस रेसिपी को। तो उसके बाद से हम यहाँ पे चिकन ऐड करने के बाद चिकन में यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसको हमें भूनना है। उसके बाद से हमें कुछ डालने हैं मसाले। तो मैं इसमें डाल रहा हूँ थोड़ी सी हल्दी, हमने पहले भी हल्दी डाल रखी थी तो थोड़ा सा हम हल्दी डालेंगे। और यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और उतना ही जीरा पाउडर यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ। और उतना ही हमें डालना है यहाँ पे देगी मिर्च, जो कि ये स्पाइसी वाली नहीं है। है तो यहाँ पे मिर्च को कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे ग्रीन चिली भी यहाँ पे कूट करके हम यहाँ पे डाल चुके हैं, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। लेकिन जो ये जो बनता है देसी स्टाइल में bihari chicken, तो ये थोड़ा सा स्पाइसी, थोड़ा सा मसालेदार होता है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। और उसके बाद से मसाले ज़्यादा जले ना, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ, थोड़ा सा पानी मैं इसमें डाला हूँ ताकि जो मसाले हैं वो चिकन के साथ अच्छे से भुन जाए। हमें इसे अच्छे से एकदम थोड़ा सा भुनना है और इसकी भुनाई हमें रोकनी नहीं है दो से तीन मिनट के लिए। और जैसे ही दो से तीन मिनट आप इसको भून लें, फिर आप चाहे तो यहाँ पे नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं और चाहे तो यहाँ पे गुनगुना पानी करके भी डाल सकते हैं। और आपकी जो चिकन की क्वांटिटी क्या है उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही आप पानी डालें। मैंने यहाँ पे दो कप पानी डाला है।
और हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको कवर कर देना है और मीडियम फ्लेम पे इसको 15 से 20 मिनट के लिए इसको छोड़ देना है पकने के लिए। और 15 मिनट के बाद आप इसको एक बार चेक कीजिए। तो मैंने इसकी सीजनिंग चेक की तो मुझे Salt कम लगा तो मैं यहाँ पे Salt डाल रहा हूँ। और उसके बाद से मैं यहाँ पे डालूँगा थोड़ा सा गरम मसाला, जो कि मैं होममेड गरम मसाला डाल रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे छोटी चम्मच से आधा चम्मच यहाँ पे गरम मसाला डाल रहा हूँ। दो मिनट और हमें पकाना है बस इस चिकन को, और ये जो हमारा जो चिकन है ये पूरा एकदम बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो देखिए उसके बाद से हम यहाँ पे डालेंगे धनिया, फ्रेश एकदम धनिया आप काट करके और उसको धो करके यहाँ पे डालिए। और मैं यहाँ पे एक मुट्ठी में धनिया यहाँ पे डालूंगा पूरा। और उसके बाद से इसको भी हमें मिक्स कर लेना है अच्छे से। और उसके बाद से हम इसको एक पीस चिकन को हम चेक करेंगे कि हमारा जो चिकन है वो अच्छे से पक गया है कि नहीं। तो चलिए हम उसको चेक भी कर लेते हैं। तो मैंने निकाल लिया एक लेग पीस और उसको हम तोड़ करके देखेंगे कि एकदम पक गया है कि नहीं। तो जो हमारा जो चिकन है एकदम बिल्कुल पक गया है, हड्डी छोड़ दिया है। अब करते हैं हम इसकी प्लेटिंग। तो मैंने ले लिया एक डिश बॉल और उसमें मैं डाल दूंगा सारे चिकन को। आप इसकी जो कंसिस्टेंसी है आप चेक कीजिए, आप इसका जो कलर है वो आप देख लीजिए कि मतलब कितना बढ़िया है। आप एक बार ज़रूर इसको अपने घर पे बनाइए और ट्राई कीजिए इस रेसिपी को और मुझे कमेंट करके बताइए कि कैसी लगी ये रेसिपी। तो चलिए अब इसकी गार्निश कर लेते हैं जिंजर जूलियन और कोरिएंडर स्प्रिग से। और ये जो हमारी रेसिपी है ये पूरी यहीं पे कंप्लीट हो जाएगी। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को और कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, क्योंकि मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में लाते रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching this video.